स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में और आज के वीडियो में हम आपको एक न्यू न्यूज़ बताने वाले हैं। जी हाँ, सरकार के द्वारा फ्री गैस कनेक्शन के लिए पैसा दे दिया गया है। आज के न्यूज़पेपर में जानकारी निकली हुई थी, मैंने सोचा आप सभी को वीडियो के माध्यम से बता देते हैं, क्योंकि बहुत सी दीदी है न्यूज़पेपर नहीं पढ़ती या फिर ध्यान नहीं दे पाती हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको ये जानकारी देने वाले हैं कि सरकार की तरफ से मुफ्त गैस कनेक्शन दिए जा रहे हैं, जिसके लिए सरकार ने पैसा भी जारी कर दिया है। कितना पैसा जारी हुआ है और किस प्रकार से गैस कनेक्शन मुफ्त मिलेंगे, ये पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। चलिए देखते हैं, आपको विद प्रूफ यहाँ पर जानकारी बताने वाले हैं, स्क्रीन पर देखिएगा। उसके पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि बाकी दीदियों को इसकी जानकारी हो जाए। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और एक और आपको बेल आइकन मिलेगा सबसे ऊपर ऑल पर, उसको भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुंचे और पहले से पहले आप उसको देख पाएँ। और इसी के साथ हमारा एक और चैनल है shg वॉइस, आप उसको भी सब्सक्राइब करके रखिए, उस पर भी आपको सरकार की योजनाएं हैं, समूह से रिलेटेड जानकारी है, कोई भी ग्राम स्तर पर जानकारी सरकारी योजनाओं की है वो मिलती रहेगी। लेकिन सब्सक्राइब करना जरूरी है। जैसे ही सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होता है, जैसे ही हम वीडियो को अपलोड करेंगे सबसे पहले आपकी मोबाइल में पहुंच जाएगी और आप उसको देख पाएंगे। चलिए बात ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। अब स्क्रीन पर देखिएगा, यहाँ पर देखिए लिखा है पचहत्तर लाख महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक्शन एक हजार छः सौ पचास करोड़ मंजूर हुए हैं। कैबिनेट की ई कोर्ट परियोजना के तीसरे चरण पर भी मोहर लग गई है और नई दिल्ली केंद्र सरकार ने त्योहारी मौसम से ठीक पहले महिलाओं को तोहफा देते हुए पचहत्तर लाख घरेलू गैस कनेक्शन देने के लिए एक हजार छः सौ पचास करोड़ रुपये मंजूर किए हैं। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना पी एम यू वाई में इस एल पी जी कनेक्शन में गैस चूल्हा और एक भरा हुआ सिलेंडर भी मुफ्त दिया जाता है। बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में ई कोर्ट परियोजना के तीसरे चरण और एक फार्मा कंपनी में विदेशी निवेश को भी स्वीकृति दी गई है। साथ ही जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की सफलता और नई दिल्ली घोषणा पत्र के लिए पीएम नरेंद्र मोदी जी को बधाई भी दी गई है। सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि पीएम मोदी को मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार छब्बीस तक तीन वर्षों में पचहत्तर लाख एलपीजी कनेक्शन जारी करने की मंजूरी दी गई है। मतलब दो हज़ार तेईस चल रहा है और दो हज़ार छब्बीस तक कनेक्शन दिए जाते रहेंगे। ये दो हज़ार छब्बीस तक की योजना बनाई गई है उज्ज्वला योजना गैस कनेक्शन देने की। तो अब उज्ज्वला के लाभार्थियों की संख्या दस दशमलव पैंतीस करोड़ हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए पीएम उज्ज्वला योजना दस दशमलव पैंतीस करोड़ हो जाएगी लाभार्थियों कुल संख्या।
और यहाँ पर केंद्रीय मंत्री ठाकुर ने कहा कि सरकार का फैसला हाशिए की महिलाओं के लिए संजीवनी है, जो खराब आर्थिक हालात के चलते चूल्हा फूकने के लिए विवश है। दिल्ली में अभी एक सिलेंडर की कीमत नौ सौ तीन रुपये है, पर उज्ज्वला लाभार्थियों को दो सौ रुपये सब्सिडी के साथ प्रति सिलेंडर सात सौ तीन रुपये में मिलेगा। तो यहाँ पर जो है उज्ज्वला कनेक्शन अगर आप करवाते हैं, सिलेंडर आपको काफ़ी सस्ता पड़ेगा बाकी सिलेंडर के अपेक्षा। यहाँ पर आपको दो सौ रुपये की छूट, दो सौ रुपये की सब्सिडी मिलने वाली है। तो उज्ज्वला कनेक्शन अगर आपने अभी तक नहीं लिया है और आप लेना चाहते हैं तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। और यहाँ पर सरकार ने पैसा जो है मंजूर कर लिया है, जारी हो गया है और अब कनेक्शन मिलना शुरू होने वाले हैं। तो इसमें आप कनेक्शन कैसे ले पाएंगे, इसके लिए आप पुरानी वीडियोस भी देख सकते हैं। मैंने पहले भी कई वीडियो बनाई थी और यूट्यूब पर आपको और भी वीडियोस मिल जाएंगी। और आगे मैं कोशिश करके एक नई वीडियो बना दूंगी और कैसे इसमें कनेक्शन लेना है, क्या कुछ करना है, फिलहाल इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी आगे। ये थी न्यूज़ जो कि न्यूज़पेपर में निकली हुई थी, मैंने आप सभी को वीडियो के माध्यम से पहुंचा दी है। और ujjwal gas connection के अंतर्गत आप लोगों को फ्री गैस कनेक्शन मिलेंगे। ये सरकार की तीसरा चरण है ujjwal gas connection को देने का। दो चरण पहले भी पूरे हो चुके हैं जिसमें कि गैस सिलेंडर और गैस चूल्हा दिया गया था और अभी तीसरा चरण है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी सरकार की नई योजनाओं से रिलेटेड जानकारी और update के साथ, और Swayam Sahayta Samuh से रिलेटेड नौकरी जानकारी update लेकर आती रहती हूँ वीडियो के माध्यम से। और साथ ही ग्राम स्तर पर सरकार की जो भी नौकरी और ये योजनाएं हैं उनकी update और जानकारी लेकर मैं अपने इस चैनल पर आती रहती हूँ। यदि आप भी ग्राम स्तर पर या सरकारी योजनाओं से रिलेटेड जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।